फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं capacitance ऑफ अर्थ के बारे में या फिर capacitance of Sphere के बारे में। देखिए, अगर आपको अर्थ का capacitance पता लगाना है तो पहले Sphere का लगाना पड़ेगा, क्योंकि जो अर्थ है वो भी Sphere ही तो है। ठीक है, तो उसको पता लगाने के लिए हम लोग कंसिडर करेंगे एक Sphere जिसकी कुछ रेडियस है आर। ठीक है, ये रेडियस are है। अब इसके अंदर हम लोग क्या करेंगे कि कुछ चार्ज देंगे, क्यू, स्मॉल क्यू मान के चलता हूं मैं, और चार्ज देने की वजह से इसके अंदर जो पोटेंशियल डिफरेंस क्रिएट हुआ है वो है वी। अब हमें पता है कि इसका कुछ capacitance होगा तो C is equals to में क्यू अपॉन में वी होगा, ये डेफिनेशन से हमें मालूम है। ठीक है, अब देखिए ये जो आपका वी है, मतलब इसके ऊपर जो पोटेंशियल डिफरेंस क्रिएट हुआ है वो Sphere के ऊपर हुआ है, कंडक्टिंग है ये, और हमें, हमने पहले भी इसको कैलकुलेट किया है पहले की वीडियोस में कि जो आपका पोटेंशियल डिफरेंस ऑफ Sphere क्या होता है, V is equals to में one by four pi epsilon naught Q upon में आर, आर जो है वो आपका रेडियस होता है। ठीक है, ये हम लोग पहले कैलकुलेट कर चुके हैं। अब हम लोग क्या करेंगे कि इस पोटेंशियल डिफरेंस की जो वैल्यू है वो इस फॉर्मूला के अंदर रख देंगे, ये जो आपका capacitance का फॉर्मूला है, जिससे कि हमें इस Sphere के अंदर जो capacitance है उसका पता चल जाए। ठीक है, तो आप जब लोग इसके अंदर वैल्यू रखेंगे सी is equals to में क्यू अपॉन में, ये जो फोर पाई एप्सिलॉन नॉट है और जो आर है वो तो ऊपर आ जाएगा, इसलिए Q multiply by four pi epsilon naught R upon में क्यू रह जाएगा, नीचे जो क्यू है वो स्मॉल क्यू है वो रह जाएगा, तो क्यू से क्यू जो है वो कैंसिल आउट हो जाएगा, तो capacitance की वैल्यू निकलेगी four pi epsilon naught R, यानी कि ये capacitance है इस Sphere के अंदर। तो अब सवाल ये क्रिएट होता है कि ये जो capacitance है ये पूरे Sphere में किस पर डिपेंड करती है, क्योंकि देखिए किसी भी Sphere को कैलकुलेट करने के लिए तीन तरीके होते हैं। पहला होता है उसका वॉल्यूम, वॉल्यूम में होता है four by three pi R cube. दूसरा होता है उसका साइज, साइज में सीधा रेडियस ही नापी जाती है, सिर्फ साइज जो है वो रेडियस से दिखाया जाता है। और तीसरा एरिया होता है जो कि होता है फोर पाई आर स्क्वायर. तो किस पर डिपेंड करेगी capacitance? साफ साफ नजर आ रहा है कि इस आर पर ही डिपेंड करेगी, यानी कि रेडियस पर डिपेंड करेगी। इसका मतलब ये हो गया कि किसी भी Sphere की जो capacitance है वो उसके रेडियस पर है। अगर आप लोग रेडियस बढ़ाएंगे तो capacitance बढ़ेगा, रेडियस घटाएंगे तो capacitance घट जाएगा, मतलब उसके अंदर चार्ज स्टोर करने की जो कैपेसिटी है वो घट जाएगी। ठीक है, ऑब्वियस सी बात है, बड़ा Sphere ज़्यादा चार्ज, छोटा Sphere कम चार्ज। ठीक है, तो ये हो जाता है इसका डिपेंडेंस, डिपेंडेंस ऑफ capacitor. अब अर्थ की बात करते हैं, अर्थ भी एक Sphere है, तो इसका अगर हमको कैलकुलेट करना है कितना capacitance है तो हम क्या करेंगे, तो बहुत सिंपल है, हमें करना कुछ भी नहीं है, हमें सिर्फ ये जो फॉर्मूला है C is equals to में four pi epsilon naught R, इसके अंदर सारी वैल्यूज पुट करनी है। अब वैल्यूज पुट करने के लिए देखिए आर यानी कि अर्थ की जो रेडियस होती है वो क्या होती है, वो होती है सिक्स थाउजेंड फोर हंड्रेड किलोमीटर, जिसको आप लोग मीटर में चेंज करेंगे तो यहाँ पे लिखेंगे six four zero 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 metre. तो ये जो है आपकी रेडियस है अर्थ की, मीटर के अंदर हम लोगों ने लिख दी है। फोर पाई एप्सिलॉन नॉट, आपको याद होगा कि ये कांस्टेंट है और इसकी जो वैल्यू होती है वो क्या होती है, वो होती है सर आपकी वन अपॉन में nine multiply by ten to the power nine होती है, ये बात हमें मालूम है। तो आप लोग इसको लिखेंगे सी is equals to में वन अपॉन में nine multiply by ten to the power nine multiply by six four zero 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 metre, ठीक है। अब इसको मल्टीप्लाई करना है। अब देखिए इसके बाद पाँच जीरो हैं, ठीक है, पाँच जीरो हैं तो मैं इसको सीधे लिख सकता हूँ ten to the power five, यानी कि sixty four multiply by ten to the power five upon में nine multiply by ten to the power nine, ठीक है। अब होगा क्या कि आप क्या करेंगे कि ये देखिए ये ten to the power nine है, इसको ऊपर भेजेंगे तो ये माइनस में चला जाएगा। यहाँ पे minus ten to the power nine है और यहाँ पे plus ten to the power five है, तो बचेगा क्या, ten to the power minus four, ठीक है। और सिक्सटी फोर में नाइन का जब डिवाइड देंगे तो आएगा सेवन पॉइंट वन, यानी कि सी is equals to में seven point one multiply by ten to the power minus four, ठीक है। ये तो हो जाता है आपका जो है capacitance. अब इसको आप लोग क्या करेंगे, किसमें कन्वर्ट करेंगे, माइक्रोफैरेड में कन्वर्ट करेंगे। तो यहाँ पर आप लोग लिखेंगे seven hundred and ten multiply by ten to the power six. अब ये जो ten to the power minus six है इसको आप लोग कन्वर्ट करके लिखेंगे माइक्रोफैरेड के अंदर, क्योंकि हम लोगों ने पिछली वीडियो में डेफिनेशन देखी थी कि एक माइक्रोफैरेड जो होता है वो ten to the power minus six farad के बराबर होता है। तो आप लोग लिखेंगे सी is equals to है सेवन हंड्रेड एंड टेन माइक्रोफैरेड, यानी कि आपका जो अर्थ है, पूरा अर्थ है, उसका जो capacitance है वो सेवन हंड्रेड एंड टेन माइक्रोफैरेड है। या फिर इसी चीज़ को आप लोग, अ, जो है उसमें लिखेंगे, फैरेड में लिखेंगे, तो वैल्यू आएगी zero point zero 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 seven farad. तो जैसा कि मैंने आपको पिछली वीडियो में बताया था एसआई यूनिट बताते हैं टाइम पे कि ये जो फैरेड है ये बहुत बड़ी यूनिट है। देखिए पूरा जो अर्थ है वो कितना बड़ा है, उस पूरे अर्थ का जो capacitance है वो माइक्रोफैरेड में निकल के आया, मतलब एक फैरेड भी नहीं निकला पूरा, वो सेवन हंड्रेड एंड टेन माइक्रोफैरेड में ही सिमट गया। तो इस तरीके से हमें पता चल जाता है कि जो एक फैरेड यूनिट है या फिर एक कूलम चार्ज है वो बहुत बड़ी यूनिट्स हैं और उनको अचीव करना आसान नहीं है। हालांकि सुपर, अ, कैपेसिटर्स होते हैं जिनकी जो फैरेड्स के फैरेड्स में हो जाती है, मतलब इतना उनमें कैपेसिटी होती है, वो अलग तरीके से बनाए जाते हैं, अलग पर्पसेस के लिए बनाए जाते हैं। उनकी स्टडी भी आप लोग कर सकते हैं हायर में जब आप लोग जाएंगे। सो I hope आपको समझ में आया होगा कि कैसे एक Sphere का capacitance निकाला जाता है और हमने अपने अर्थ का भी निकाला। तो अब आपको कभी भी कंपटीशन एग्जाम में पूछ ले कि अर्थ का capacitance जो है कितना है, तो आप लोग बता सकते हैं, ठीक है। और दूसरी चीज़ याद रखने वाली ये है कि किसी भी Sphere में जब आप लोग किसी भी Sphere का साइज बढ़ाते हैं, यानी कि उसकी जो, अ, रेडियस है उसको बढ़ाते हैं, डबल कर दें, ट्रिपल कर दें, तो जो आपकी capacitance है वो भी डबल ट्रिपल हो जाएगी, उसके हिसाब से ही बढ़ेगी वो। तो फ्रेंड्स ये हो जाता है capacitance of Sphere. I hope आपको समझ में आया होगा, इसमें आपको कोई क्वेरी नहीं रही होगी। इसके बाद भी इसके अंदर आपको कोई क्वेरी रहती है, कोई सवाल रहता है या फिर हमसे कोई गलती हो जाती है, तो प्लीज़ आप हमें कमेंट्स के जरिए बताइए। सो फ्रेंड्स आज की इस वीडियो में बस इतना ही। See you in the next.